सो हेलो मेरे प्यारे भाइयों, क्या हालचाल आप सबके? आई होप आप सब मस्त होंगे और बढ़िया होंगे। तो गाइस आज की इस वाली वीडियो में मैं फुल रिव्यू देने वाला हूँ keyboard mouse का। mouse का तो चलो ज़्यादा कुछ है नहीं खास, keyboard का बहुत ज़्यादा रिव्यू हो जाएगा, जो कि मैंने जिसमें अनबॉक्स किया था उसमें मैंने दिखाया नहीं था आपको। सो मैं अमेज़ोन से मंगाए हुए दो सामान, इन सब का भाई पैकेट इतना बड़ा था, लाइक बहुत बड़ा, ये देख सकते हो अमेज़ोन। सो पैक, पैकेजिंग बहुत प्यारी थी, वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं था, कोई भी दिक्कत नहीं आया। तो इन सबको मैं अनबॉक्स करता हूँ और बताता हूँ डब्बे वब्बे में क्या मिलता है। अपना mouse अभी नहीं, पिछले वाले में तो भाई mouse से अनबॉक्स किया था, इस वाले में सबसे पहले keyboard अनबॉक्स, अनबॉक्स आएगा। तो वीडियो में हो सकता है भाई मैं जितना ज़्यादा छोटा बना सकूँ बढ़िया। तो इसको मैंने दोबारा रख दिया था फिर वैसे का वैसा। साइड में आते कुछ प्रोटेक्शन, इसको रखो एंड यहाँ पर भी प्रोटेक्शन दोनों साइड में आएंगे। और ये आएगा अपना एक रैप, जो कि भाई काफ़ी अच्छे से इसकी पैकेजिंग होती है। तो पैकेजिंग में तो कोई कमी नहीं है, बहुत बढ़िया है। और इसका कॉस्ट मेरे को पड़ा ट्रिपल नाइन अमेज़ोन का ऑनलाइन। तो price फ्लक्चुएशन हो से होते रहते हैं कम ज़्यादा, तो ये मत बताना भाई आपको इतने में कैसे मिल गया। ये इसका मैनुअल गाइड, जो कि भाई बहुत बढ़िया है। आप यहाँ से देख सकते हो R G B R G B के बारे में सब कुछ डिटेल दिया हुआ है। तो इन सबको रखो अंदर, डब्बे के करो पैक। और थोड़ा सा मैं डब्बा दिखा दूँ आपको कि इसके अंदर क्या कुछ और अपने को मिलेगा। keyboard को तो रिव्यू भाई हम दिखाते रहेंगे। देख लो यहाँ पे Full size keyboard, जो कि मेरे को लिटरली इसी वजह से मेरे को ये keyboard पसंद आया। मेम्ब्रेन keyboard है। और हाँ, इसका अगर आप सर्च करोगे अमेज़ोन पे जाकर तो यही लिख देना, Corona R G B wired gaming keyboard C B G K zero two, यही लिख दो, बस यही सर्च वाले हैं तो आ जाएगा आपका। और COSMIC BYTE की तरफ से आने वाला keyboard है, बहुत बढ़िया keyboard है। R G B R G B सब कुछ मिलेगा आपको। एक लिटरली gaming वाली वाइब आएगी, फील, फीलिंग आएगी। तो सबसे पहले ये तो अपना निकल चुका है। और mouse की बारी, तो mouse भैया अपने इधर है। और इसमें भाई मैं सब बढ़िया से डिटेल बताने वाला हूँ इन सब का। Six button mouse, Zebronics transformer M mouse, तो इन सब का मैं रख दूँ। और आपको इसका भी अगर सर्च चाहिए तो ये सर्च कर लेना, मैं लिंक विंक भाई उतना रिस्क थोड़ा सा पता ही है भाई, समझ सकते हो। तो ये देखो Zeb transformer-M लिख दो, आ जाएगा mouse. सिक्स बटन mouse है, बहुत बढ़िया है। तो ये देखो अपना right click, left click, wheel, wheel पे भी Buttons हैं। और पीछे, अ, मेटल, मेटल फ्रेम है, मेटल की जो है ये प्लेट है। और इस साइड भी दो Buttons हैं, आग, आगे पीछे का नट्स वगैरह सब कुछ लगे हुए हैं। आर जी बी mouse है, ब्रेडेड वायर है, Gold plated U S B, focus ले भाई, तो Gold plated U S B है अपनी। और ये आगे अपनी सिल्वर, सिल्वर गोल्ड में देख लो भाई फ़र्क, लाइक दिस।
आगे और पीछे का तो बहुत ज़्यादा फ़र्क हो जाता है। और इन सब की ब्रेडेड वायर है और भाई मैं वायर दिखाता हूँ सबसे पहले, क्योंकि इसकी अलग मतलब फुल रिव्यू है तो मैं फुल रिव्यू करने वाला हूँ, सब कुछ बताने वाला हूँ भाई इसके बारे में। तो ये तो कुछ आते हैं इसके पकड़ने वाले और भाई इसके वायर लिटरली आप खोलते जाओगे भाई इसमें आप झूला झूल सकते हो, आपके घर तक पहुँच जाएगा ये वायर, इतनी बड़ी है। हम्म, देख लो भाई बहुत ज़्यादा बड़ी है और भाई बहुत ज़्यादा बड़ी है वायर। मैं आपको लिटरली इस फ्रेम में दिखा भी नहीं सकता। आई थिंक सो मेरे साइज़ की तो नहीं होगी, इतनी बड़ी भी नहीं है भाई जो मेरे साइज़ में आ जाए। और ये रही अपनी keyboard की वायर, तो इसको भाई मैं टाइट कर रहा था उल्टा। सो गाइस आपको एडवांस में होली, हैप्पी होली। अरे ये देख लो इन सब की ये, ये भी तो आने में होली का टाइम है। सो चलो इसको अनबॉक्स करता हूँ मैं फटाफट से भाई, खोलता हूँ। बहुत टाइटली लगा के रखा हुआ है भाई। और इस, इसकी भी वायर भाई लिटरली mouse से छोटी लग रही है भाई साहब। ये रहा keyboard का वायर और ये रहा mouse का। तो देखते हैं किसकी कितनी बड़ी है वायर भाई, <laughs> कुछ और मत समझना। लाइक वायर, इन सबका नापो तो अपना mouse आ जाएगा। आई थिंक सो mouse का बड़ा है ना वायर भाई, लिटरली इतना बड़ा वायर बड़ा है mouse का। तो mouse को भाई अपने अपने घर से लेकर ऑफिस तक लगा सकते हो, इतना बड़ा वायर दे रखा है। सो सब कुछ यहाँ पे सेट है। अब हम लेके आते हैं अपना डिवाइस। उसके पहले अपने को यूएसबी हब चाहिए होगा इन सबको कनेक्ट करने के लिए। बहुत ज़्यादा बड़ा यूएसबी है, इतना तो मेरे को चाहिए भी नहीं था, बट दे दिया तो क्या करें। और ये रहा अपना रियलमी वाला डिवाइस। उसमें तो भाई मैंने टेक्नो यूज़ किया था, बट इसमें मैं रियलमी ओल्ड फ़ोन, जो कि भाई एक तरफ से कह लो बीस्ट फ़ोन, तो इसको मैं भाई लिटरली पावर के लिए, इसमें तो गेम वेम अभी नहीं खेलूँगा, तो पावर के लिए मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। ये देख सकते हो, आई थिंक सो इसका ओटीजी का अलग सिस्टम है। ऊपर से यहाँ पे आप ओटीजी का ढूंढ सकते हो। लाइक मेरा तो ये वाला ओटीजी है, इसे ऑन करूँगा तो हो जाएगा मेरा। तो मैं यहाँ से नहीं, मैं सेटिंग से आपको भी दिखा दूँगा कि कैसे करना होता है। अरे भाई ब्राइटनेस मेरे को पूरा कम करना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पे कुछ दिखेगा। ये देख लो, यहाँ पे अगर आप सर्च करोगे O T G, O T G, तो ये देखो ऊपर आ जाएगा ओटीजी। रुको मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा जूम करके। ओटीजी कनेक्शन दबाओ और ये देखो ओटीजी कनेक्शन ऑन कर दो, ये हो चुका अपना ओटीजी कनेक्ट। इसको हटाओ एंड भाई साहब अब हम कनेक्ट करते हैं अपने यूएसबी हब को। ऐसा रहा ओटीजी में आप कनेक्ट कर दो यूएसबी हब। और हाथों की लाइनें भाई ये काम वाम करते रहते हैं तो वहाँ पे लिखना पड़ता है, सो वो सब छोड़ो, सबसे पहले इसको कनेक्ट करो। ये देखो भाई इसको तो अभी ऐसे रखने देते हैं। और यहाँ पर ये पोर्ट भाई जल चुका है, मेरे को इसे बंद करना पड़ेगा। चलो ये Rgb वाले तो Rgb का तो बहुत सारा झोल आ जाएगा। तो मैं दिखाता हूँ अब keyboard का फुल रिव्यू। ये keyboard का वायर, सो थोड़ा सा साइड में, एंड keyboard को लगाओ USB हब में। आई थिंक मैं उल्टा लगा रहा हूँ, नहीं पहले सीधा था लेकिन अब उल्टा लगा रहा था। चलो अंदर घुस गया। एंड ये रहा mouse का, mouse का भी मैं यहीं पर ही लगाता हूँ। चलो mouse का भी लग गया। सो गाइस अब मैं दिखाता हूँ सब चीज़। अरे भाई एक दफ़ा आप वायरिंग पे ध्यान दो, इतना सारा वायर इधर इकट्ठा हो चुका है भाई, बहुत ज़्यादा वायर है। और चलो गाइस अब मैं इसका बटन ऑन करता हूँ। ये देखो स्विच ये ऑन हुआ, आई थिंक ये mouse का जगेगा। ये देखो देर वी गो, mouse का जल चुका है। Seven colours I think so आएंगे जितना मुझे पता है। तो थोड़ा सा भाई ये नीचे आ जाओ क्योंकि इतना बड़ा एरिया है, थोड़ा सा इसे दूर करते हैं ताकि आपको अच्छे से फ्रेम में दिख पाए। चलो ये देखो, आई थिंक सो ये mouse का, ये देखो ये DPI स्विच सेंटर वाला बटन दबाओगे तो थोड़ा टाइम के लिए Rgb बंद होगा। उसके बाद ये देखो भाई कितना कितना ज़्यादा DPI हो गया, लिटरली बहुत ज़्यादा DPI हो गया। थोड़ा सा हिला रहा हूँ और दोबारा अगर फिर दबाऊँगा तो ये हो गया, ये थोड़ा और ज़्यादा हो गया, तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया ये DPI। थोड़ा सा जस्ट देख लो कितना हिल रहा है mouse यहाँ पर, तो वहाँ पे कितना ज़्यादा वो रिएक्ट कर रहा है। अब दबाऊँगा तो DPI बहुत कम हो जाएगी, मतलब इसकी लोएस्ट DPI है, बहुत बढ़िया, मतलब लोएस्ट वाला तो सही है, थोड़ा कंट्रोल भी आ जाता है। ये देखो अब इतना हिला रहा हूँ तो इतना हिल रहा है, पहले तो ज़रा सा हिला रहा था, एकदम से हिल रहा था अपना एरो। तो खैर अब बारी है अपने keyboard की। Keyboard का स्विच ऑन करो, लाइटें जगी। अब इसके Rgb भाई इसलिए बता रहा था, इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। सो गाइस keyboard में तो अपने Rgb हैं, देख सकते हो। सो अब इसकी Rgb कैसे कंट्रोल करनी है मैं बता दूं। एफ एन होल्ड करके दबा के रखो, नंबर वन पे है अपनी ये वाली Rgb जैसे कि आप देख सकते हो, एंड नंबर टू पे आती है अपनी ये वाली Rgb जो कि बहुत प्यार से चल रही है इधर से इधर। इसकी शायद आप डायरेक्शन चेंज कर सकते हो, नहीं कर सकते क्या? एफ एन दबाने से होता है क्या?
ओके, ये इस साइड से चलने लगी है। अरे यार, ये ये गलती से दबा था ये R G B on off करने वाली है। ये देखो, दबाओगे तो ऑन ऑफ ऑन ऑफ होता रहेगा। तो भाई मैं इस डायरेक्शन में लगा दूँ आपको। चलो भाई, अब ये इधर जाने लगी है। तो एफ एन प्लस थ्री का बताऊँ तो ब्रीदिंग इफेक्ट, ये ब्रीदिंग इफेक्ट होते रहते हैं। और भाई mouse थोड़ा इधर आ जाए, तू भी जगता रहियो टाइम टू टाइम, क्योंकि keyboard का दिखा रहा हूँ तो ये भी भाई बेचारे का हक है, हक है भाई। ये सैन कलर आ गया अपना, ये ब्लू कलर, बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे इसमें। और ये दो पर्पल, रेड एंड और कौन से आते हैं, येलो। आपको वाइट दिख रहा होगा बट ये येलो है, ये ग्रीन है। सो अब बारी आती है एफ एन प्लस फोर की। तो ये इस टाइप से कलर के इसके वो हैं। फुल कंट्रोल बता रहा हूँ भाई, फुल रिव्यू, कोई चीज़ की दिक्कत नहीं बता रहा। यहाँ से ऐसे ऐसे हर कलर्स आएंगे और दौड़ते हुए चले जाएंगे। कलर ऐसे बदलेंगे जैसे भाई आपकी एक्स गर्लफ्रेंड, भाई समझ रहे हो ना, बदल जाती है उसी टाइप से। तो खैर वो तो मजाक वाली बात है भाई, कोई सीरियस मत लेना। ग्रीन कलर दौड़ते हुए जा रहे हैं। फाइव था ना ये, ओ फोर, ओके ये फोर था। अब फाइव दबाओ एफ एन प्लस फाइव, तो अपना आ गया एक ही कलर वाले में। मतलब कि आप इसको कलर चेंज कर सकते हो, green, blue, yellow, cyan colour, purple या मेजेंटा बोल लो, वाइट कलर है ये। और ये रेनबो टाइप का जो भी होता है कलर ऐसे रख सकते हो आप। और फाइव पे दबाओ तो फिर से रेड, ग्रीन आ चुका है। तो ये रहा। और एफ एन प्लस ये वाला जो बटन है ना, मैं आपको दिखा दूँ जूमिंग करके, पी जी अप और डाउन, ये F N plus P G down करोगे तो ब्राइट लेवल बढ़ जाएगा। पूरा ही बंद हो चुका है। अब अप करोगे तो ये देखो बढ़ गया, ठीक है ना। सो अब बारी आती है अपनी एफ एन प्लस सिक्स की। तो ये सब कलर्स यहाँ पे आएंगे और बस मतलब जमा होते रहेंगे और बंद हो जाएंगे। तो क्या ये इस टाइप से डायरेक्शन जाएगा? ओ भाई बीच से भी निकल रहे हैं, और ये थोड़ा मेरे को बढ़िया लगा, बीच से निकल रहे हैं और जा रहे हैं, जो कि भाई यूनिक है थोड़ा सा। और ये अब अपना नॉर्मली आ गया डिफ़ॉल्ट वाले में। अब एफ एन प्लस सिक्स दबाया था तो अब सेवन की बारी। इस ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटिव है, इसे थोड़ा ध्यान से समझना पड़ेगा आपको। ये है कस्टमाइज़ वाला, कस्टमाइज़ तो पहले मेरे को भी नहीं पता था। एफ एन प्लस ये जो होते हैं ना, ये वाले एरोस यहाँ पर ये अब काम आएंगे। एफ एन दबाओ एक बार, ये एरो सॉरी उससे पहले आपको F N plus seven double tap करना पड़ेगा।
जग गया, ये आ गया अपना कस्टमाइज मोड में। तो ये देखो, ये बटन, ये तो इससे कलर चेंज कर सकते हो आप अपने हिसाब के। लाइक यहाँ पे मेरा सियान है, इस एरो से अब ये वाला इस साइड का आर जी बी आएगा। ये देखो लिटरली भाई ये मैजेंटा लगा दी मैंने, और फिर एफ एन दबाऊंगा, ऐसे करता जाऊंगा। तो ये देखो, इसका अगर डिटेल रिव्यू चाहिए ना, मतलब ये वाला कस्टमाइज़ वाले का अलग से, जैसे कि किसी को पता नहीं होता, तो वो भाई मेरे से पूछ लेना, मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे ब्लू कलर आ गया, फिर से दबाओ तो इस साइड का आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। रेड नहीं चाहिए, ये वाला जो मर्जी आपको चाहिए वो आप अपने मर्जी से लगा सकते हो। लाइक मैंने अभी वाइट कलर नहीं लगाया था ना, वाइट, चलो वाइट नहीं लगाई, अपना कस्टमाइज़ वाला हो गया। सेवन, अब एट था, एट, एट आएगा अपना बटन। लाइक आप बटन वगैरह दबाते हो तो भाई बटन वाले में क्या हो गया भाई, ये बैक नहीं जाता क्या? खैर छोड़ो, जो भी टैब वैब खुल रहा है अपने को क्या है। अच्छा वो यहाँ पे भाई कीवर्ड टाइप हो रही है, उसका तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। चलो ये देखो, जितना आप टैप करोगे उतना ही मस्त है। रुको यार, सबसे पहले खुला गया था, अच्छा जी बोर्ड खुला था। लाइक मैं यहाँ पे अगर ऐसे सर्च करो ना भाई, जो मर्जी सर्च करो यहाँ पर, ये देखो कुछ भी लिटरली भाई यहाँ पे देख सकते हो, जैसे जैसे आप सर्च करोगे, जहाँ से दबाओगे वहीं से ये आने वाला है। देख सकते हो वैसे ही कलर जाएंगे। तो अब एफ एन प्लस नाइन, ये अपनी आगे बातें करने वाली, मैं बात कर रहा हूँ, ये भी रिएक्ट कर रहे हैं, साउंड रिएक्टिव है। कहाँ पे माइक लगा है वो मेरे को कोई आइडिया नहीं है। तो अगर मैं इसे खटखटाऊँगा तो ये भी चुटकी नहीं बहती इस साथ। अरे जग जा भाई। चलो तो ऐसा कुछ होता है, बहुत बढ़िया keyboard है अपना। और अगर मैं इसका बैक लुक दिखाऊं तो ये आती है अपनी बैक लुक। भाई साहब आर जी बी जग रही है यहाँ से भाई, फुल दिखा दिख रहा है। तो मैं इसको मैं normally F N plus one पे लगा दूँ और अब मैं इसका बैक लुक दिखाता हूँ। लाइक देखो भाई, रेड कलर का है फुल, और ये इसके एडजस्ट वाले हैं, एडजस्ट कर सकते हो आप ऊपर नीचे का। तो मैं इसको अभी बंद ही रखता हूँ। रेड कलर मेरे बिस्तर के साथ मैच हो रही है और ये कलर भी चेंज हो रहे हैं बहुत तबाही तरीके से, जो कि भाई बहुत अच्छी बात है। और mouse का अगर आप ये वाला बटन दबाते हो तो डायरेक्ट ही अपने होम पेज पे फेंक देगा। इस वाले बटन से पता नहीं क्या होता है। और इस वाले फ़ोन में लेफ़्ट राइट क्लिक अच्छे से वर्क नहीं करते माइनक्राफ्ट में, और नॉर्मल भी भाई जब माइनक्राफ्ट में नहीं कर रहे तो नॉर्मल क्या ही करेंगे। इसका भी देख लो भाई, पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है, बहुत बढ़िया है। लाइक मैं अपने हाथ में छुपा सकता हूँ इसको भाई, इतना बड़ा हाथ है, ये देख लो भाई, कंफर्ट बहुत प्यारा है।
ठीक है भाई, मैंने तो अभी कुछ टच, अच्छा व्हील घुमाया था ना, ओके व्हील घुमाने से ओके थोड़ा रिस्पॉन्स लेट है बट हाँ रिस्पॉन्स है, इतना मानना पड़ेगा। तो चलो भाई बस यार, जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया भाई, कुछ मत खोल ऐसा फालतू की चीज़ें भाई, अपने हिसाब से अपने मन से पता नहीं क्या ही खुले जाता है। तो खैर छोड़ो। सो गाइस बस यार आपने देख ली कैसे मैंने इसको कंट्रोल किया, सब कुछ डिटेल, और फिर भी आपको समझ ना आई हो सेवन के बारे में, ये देखो मैंने कस्टमाइज़ करके रखा हुआ था पहले से ही, तो सेवन वाला तो भाई वही कस्टमाइज़ है। दोबारा कनेक्ट करूँगा तो ये डिफ़ॉल्ट हो जाएगा फिर से। अगर आपको कुछ भी इसमें समझ ना आया हो तो मेरे से बेझिझक पूछ सकते हो। स्पेस मैंने डबल टैप किया तो प्ले स्टोर खुला, ठीक है भाई, अच्छी बात है। तो अगर जो भी आपको पसंद ना आया हो, मतलब समझ ना आया हो तो दोबारा पूछ लेना, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा, रिप्लाई भी कर दूंगा। तो चलो भाई बस आज की वाली वीडियो तो यहीं तक रखता हूँ। आई होप यार आपको रिव्यू पसंद आया होगा और अच्छे से समझ भी आया होगा। तो चलो बिना किसी देरी के अब वीडियो को समाप्त करते हैं। अबे भाई मेरी आईडी वाईडी ये खोल रहा है, अबे छोड़ दे, नहीं यार माना कर, माना कर भाई, आईडी वाईडी सब कुछ रिव्यू रिवील कर रहा है तो मेरी। तो चलो यार बस बाद में मिलेंगे आपसे अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए love you all, bye bye and thanks for watching. इसे क्या हो गया? ओके भाई मैंने आज भी बंद कर दी थी, मैं डर गया भाई कि अब इसको हो क्या गया। तो चलो भाई bye bye, love you all, thanks for watching.